कोई किसी के साथ इतना ज़्यादा गलत सीन कैसे कर सकता है? मतलब इस गलत सीन के लिए तो भैया उस बंदे को जेल पे पेल देना चाहिए। बहुत ही गलत। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। और यार ये मैच में जो गलत सीन हुए हैं ना, वो सीन मैंने ज़िंदगी में पहली बार देखा। मैं मज़ाक भी नहीं कर रहा हूँ, ये गलत सीन मेरे साथ पहली बार ही हुए हैं। और आप देखोगे तो आप बोलोगे, भाई कैसे? इतना मिट्टी दिल इंसान कोई कैसे हो सकता है? खैर वो थोड़ा आगे जाके होगा, फ़िलहाल यार ज़ोर उतरे और तुम्हारे भाई को बैरल बुरल मिल चुकी है। और एम सात छह दो के साथ साथ बंदे भी मिल चुके हैं, आगे की साइड ही पड़े हैं। और यार हेलमेट भी महँगा वाला मिल गया है, गन भी महँगी टैप है तो क्यों ना इन पे रस कर दिया जाए। तो धीरे धीरे करके बढ़ रहा होता हूँ मैं, और सकारेल भी मिल गई।
कारण
और यहाँ पे सीन ऐसे हो रखे कि यार तुम्हारे भाई को लूटने तक नहीं दिया जा रहा है चैन से। मतलब मैं यहाँ पे लूट रहा हूँ, सामने सकारेल दिख रही होती है, अचानक से बंदा आता है बिल्कुल चौड़ में, बिल्कुल ओपन में खड़े होके एम फोर पटका रहा होता है। लेकिन जैसे तैसे तुक्का भिड़ा के मैं उसे नॉक कर देता हूँ और भाई की पेटी भी बन जाती है। मतलब इतना ज़्यादा चौड़ में ओपन में आओगे तो यार पेटी ही बनती है यहाँ PUBG में।
एम फोर
और अब आप सोच रहे होगे कि यार इस एक बोट को पेलने में मेरी फट के चार क्यों रखी है? तो सीन क्या होता है, ये जो सफ़ेद कपड़े वाला ये जो बंदा था, इसका टीममेट कहीं आगे बैठा होता है। और यार मैं नहीं चाहता बॉट के चक्कर में मैं अपनी पेटी बनवा लूँ। अब वो ऊजी वाला बंदा यार नॉक तो करता है किसी को, लेकिन वो किधर होता है उसे ढूँढने में पीछे की तरफ़ आता हूँ। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं बैटल्स विन वेबसाइट की। तो इस वेबसाइट की मदद से आप कई सारे PUBG के टूर्नामेंट खेल सकते हो और पैसे अर्न कर सकते हो। और इसमें time to time free tournaments भी होते हैं और यार एंट्री फ़ीस बहुत कम होती है और विनिंग प्राइस काफ़ी ज़्यादा होता है उससे कंपेयर्ड। और इसमें जीते हुए पैसे आप आराम से पेटीएम के थ्रू विड्रॉ भी कर सकते हो। और इसमें रेफर एंड अर्न भी है तो आप अपने दोस्तों को इनवाइट करके भी पैसे अर्न कर सकते हो। तो इस प्लेटफॉर्म को ज़रूर ट्राई करना, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
और यहाँ पे सीन क्या चल रहा है यार, मेरे समझ के बिल्कुल पार है। मतलब मेरे को छोड़ के हर कोई बॉट तक भी भैया पूरे चौड़ में खेल रहे हैं, हर कोई ओपन से भग रहा है। लेकिन देखो मेरी हेल्थ की ऐसी तैसी हो रखी है और अगर मैं ओपन से भागूँगा तो नॉक नूक पेटी पूटी बहुत ही जल्दी बन सकती है। लेकिन यार हेल्थ कम होना मेरे को रोक नहीं सकती थी क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा ढीठ हूँ। तो हाँ दोबारा ओपन से भगता हूँ और होते हैं गलत सीन। अब जो सामने से एम सात छः दो चला रहा था वो बंदा था या बॉट था यार मेरे को समझ नहीं आ रहा, लेकिन जो भी था उसने मेरे को बहुत गलत सीन दे दिए, दिक्कत दे दी है बहुत।
नहीं है हीलिंग नहीं है भाई।
और आजकल PUBG में बॉटों के क्या सीन चल रहे हैं मैं नहीं समझ पा रहा हूं। जहां पे भी भैया दो स्क्वाड लड़ने बैठेगी, लो भाई बॉट पहुंच जाएंगे वहां पे। मतलब बॉट देखता है अच्छा ये बंदा लूट रहा है, कुछ नहीं हो रहा है इसके साथ, नहीं भैया हम तो नहीं जाएंगे, हमसे नहीं हो पाएगा। लेकिन जैसे ही चौदह बंदे एक साथ लड़ रहे होते हैं तब सारे के सारे बॉट एक साथ पहुंच जाते हैं वहां पे। खैर जो भी हो बॉटों को हटाओ, आगे से एक बंदा आ रहा होता है। और यहां पे मुझे लग रहा था यार मैं फिर से नॉक होऊंगा और फिर से कुछ ना कुछ बहाना देना पड़ेगा, लेकिन मुझे नहीं पता कैसे, लेकिन जैसे तैसे भी ये बंदा ठिल जाता है और इतनी सी हेल्थ में भी हम जिंदा होते हैं। मतलब मैं नेट नूड मॉली दबा के फेंक रहा हूं तो भाई बंदा अचानक से सामने आ जाता है। मैं धैड़ पैड़ भगता हूं कवर पे और पेल देता हूं बंदे को। खैर उसके बाद जोर्ज खाली हो जाता है और जहां पे मैं जा रहा हूं वहां पे जो ही गलत सीन होंगे यार बहुत ही ज्यादा अलग लेवल पे होंगे। और सबसे बढ़िया बात यह है कि यार गलत सीन मेरे साथ नहीं होंगे, मैं देख पाऊंगा और उसके बाद मैं उनके साथ गलत सीन कर दूंगा। कोई किसी के साथ इतना ज्यादा गलत सीन कैसे कर सकता है? मतलब इस गलत सीन के लिए तो भैया उस बंदे को जेल पे पेल देना चाहिए, बहुत ही गलत।
तो यहाँ पे एक ही टीम के बंदे आपस में लड़ रहे हैं एक डिरॉप के लिए। मतलब भले डिरॉप भी होता तो भी मैं मानता यार कि चलो भैया मोली कर दी, लूटना होगा भाई को। एक साधारण ड्रॉप के लिए भैया आपस में पेटियाँ बनवा दी इन्होंने। एक बंदे ने अपने टीम के मोली मूली पेल दी और यार इस कदर पेली कि वो नॉक तक हो गया। मैं आया, मैंने देखा भाई क्या ही सीन चल रहे हैं। मैं वहाँ पे आ चुका हूँ, गाड़ी रोक चुका हूँ, गोलियाँ चला रहा हूँ, उनकी अपनी लड़ाइयाँ चल रही हैं, आपस में लड़े भिड़े जा रहे हैं। और उनके आपस में लड़ने की वजह से यार मेरे को हलवे की तरह किल मिल गई, थोड़ी सी भी, आधी मेहनत भी नहीं करी मैंने, बिल्कुल फ्री की चार किले मिल गई। तो यही होता है यार, जब आपस में लड़ते हो वो भी आग उग से, तो दिक्कत ही होती है अपनी टीम को। बहुत गाली पड़ी होगी उस बंदे को। और डेढ़ सौ गोली बर्बाद करके उससे जाने दूँ, ऐसा कैसे कर सकते हैं?
कहाँ है वो?
और ये बंदा अपने मन में बस एक ही बात बोल रहा होगा, भाई ये कौन बंदा है, ये इतना ढीठ कैसे है, मतलब कहाँ से कहाँ तक पीछा करा, कहाँ पे जाके पेला, रोजौक से निकला भाई, यहाँ बीच रास्ते पे आके पेला भाई को। और इस एक बंदे को पेलने के लिए तुम्हारे भाई ने लगभग डेढ़ सौ गोली बर्बाद कर दी, डेढ़ सौ गोली। ये भी परेशान हो गया होगा कि यार इतना ढीठ कैसे है ये, क्यों है ये इतना ढीठ। खैर जो भी हो, ढीठ था अपनी भर भर के है, उस बंदे को पेल दिया। उसके बाकी टीममेट थे भी कि नहीं यार हमको नहीं पता, लेकिन मैं यहाँ पे आ रहा हूँ तो और यहाँ पे तीन बंदे मिलते हैं हमें, तो शायद ये उसी के टीममेट्स हैं। खैर जो भी हो, गाड़ी से आते हैं, गाड़ी पे गोली गोली चलती है और आगे पे बंदे बैठे पड़े हैं। और मूर्खता देख रहे हो, एक ही बंदे पे पूरा ध्यान पेल दिया और उसका दूसरा टीममेट न जाने कहाँ से नॉक कर गया। अब देखो भाई ने नॉक किया है तो भाई अंधा रस करेंगे और वहीं पे गलती हो जाएगी भाई से। और ये बंदा उछलते कूदते पहुँचने वाला था पास तक, मतलब भाई ने दूर से न जाने मेरे ख्याल से घर के अंदर था, वहाँ से नॉक किया भाई, घर से भगते हुए आए पूरी जान में, पूरी चौड़ में। मैं तब तक रिवाइव हो गया और यार ग्रोजा पड़ी है मेरे पे, हलवा नहीं है ग्रोजा, तो भाई को मजाक मजाक में नॉक कर देता हूं मैं और बाकी टीममेट भी आ जाते इसके।
और यही फ़ायदा होता है यार छत छुत के छज्जों में चढ़ने का। मतलब इस बंदे ने पूरी जान लगा दी छुपने के लिए। भाई को लगा यार सामने ही दीवार है, मस्त ठिपी पी लूँगा, यहाँ से नेट पे लूँगा मैं। मैं हूँ ढीठ, मैं चढ़ा छत के भी ऊपर पे। वो दीवार टैप थी छत पे, उस पे चढ़ा और वहाँ से भाई का बैग बुक दिख रहा था। और यार PUBG ऐसा गेम है जिसमें कवर में आने के बाद भी गोलियाँ लगती है कई बार। तो यार बैग पे लग के गोली डैमेज हो तो कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। खैर, इनको पेल के हम निकल ही रहे होते हैं कि एक और गाड़ी आ रही होती है पोचंकी की तरफ़ से। अब देखो जिस रफ्तार से ये भग रहे हैं यार, इनका पीछा करके पेलना बहुत दिक्कत वाली बात होगी। है ना, न जाने कहाँ पे ये आगे जाके मुड़ेंगे, ढंग से दिख भी नहीं रहे हैं। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम लोग फिर भी पीछा करते हैं। अब देखो, ऐसा मुझे कुछ शौक नहीं है कि भैया गाड़ी का पीछा करेंगे, गाड़ी के गाड़ी में ही पेल देंगे। बिल्कुल शौक नहीं है मुझे। लेकिन देखो, ये लोग आजकल बहुत ज़्यादा छुप के खेल रहे हैं हर कोई। हर कोई भैया छुपा पड़ा होता है, हॉट ड्रॉप पे कोई नहीं आता, बंदे ही नहीं मिलते। तो यार पीछा करके ही पेलना होता है। और आखिरकार जाके बंदे मिल चुके हैं और बंदे रुक चुके हैं यहीं पे। और हमारे इस भाई को PUBG से ज़्यादा यार मज़ा रिंगा रिंगा रोजिस खेलने में है। मतलब मैं गाड़ी घुमाए जा रहा हूँ, बंदा पेड़ पे घूमे जा रहा है भाई। ये नहीं कि ढंग से रुक के फायर कर दूँ, नहीं भैया, मैं लेफ़्ट गाड़ी ला रहे हैं हम लोग, भाई राइट को चल जा रहे हैं। पेड़ के इसने तीन चार चक्कर पेल दिए और न जाने कब से पेल रहा होगा। लेकिन आखिरकार भाई रुकते हैं और एयूजी वगैरह पटकाते हैं। लेकिन देखो सिर्फ़ दो ही बंदे होते हैं, दोनों की हम धड़ पैड़ पेटी बना देते हैं। पर क्या सही में दो बंदे होते हैं? बिल्कुल भी नहीं। अब देखो, जोन बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, किसी का यहाँ पे सांप बनना बहुत ही कम होता है। बहुत ही मुश्किल है कि यहाँ पे कोई सांप बना पड़ा होगा। लेकिन जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ यार, ये PUBG है, कुछ भी हो जाता है इधर पे।
वो पड़ रही है।
हाँ दूसरी टीम का बंदा न जाने कब से इधर पे लेटा होगा। देखो, गाड़ी घुमाई, गाड़ी से आए, ये लोग भी गाड़ी से आए, कोई नहीं देख पाया भाई को। और जहाँ तक मुझे पता यार, बंदे ने गलती से गलती से गोली चला दी थी, सिर्फ़ एक गोली चली।
बहुत पछता रहा होगा भाई। मतलब भाई की तैयारी ये थी कि यार हम गाड़ी गुड़ी निकाले, बंदा सीधा उठ के पेटियाँ बना दे, हम गाड़ी में बैठे बंदा पेटी बना दे, लेकिन हमारी किस्मत क्या ही चमकती है कि यार बंदा खड़ा होता है और गलती से गोली चल जाती है। किस्मत इस मैच में काफी बढ़िया चल रही है। और हाँ भाई लोग, अगर आपने अभी तक लाइक के बटन को ठोका पीटी करके नीला टैप नहीं किया है तो यार यही टाइम है, यही मौका है, बिल्कुल पेल के नीला टैप कर दो। और यहाँ पे यार स्नाइपर वर्सेस स्नाइपर चल रहा होता है। उस बंदे पे एक स्नाइपर होती है, मेरे पे एक स्नाइपर होती है। मेरी सस्ती स्नाइपिंग यार, जैसा कि मैंने आपको बताया, किस्मत बहुत ही बढ़िया चल रही है इस मैच में। तो एक गलती से हेड शॉट लग जाता है बंदे को, मैं लगभग पेटी बनाने ही वाला होता हूँ, लेकिन यार भाई अंदर की तरफ भाग जाते हैं। तो करना क्या है, बंदा नॉक किया है, ग्रोजा भी पड़ी है, तो डरने की कोई भी बात नहीं है, बिल्कुल घुस के पेलेंगे। तो यहाँ पे मैं धैड़ पैड़ गाड़ी रोकता हूँ और सीधा ऊपर की तरफ जाऊंगा, बढ़िया एंगल मिलेगा यार, पेटी बनाएंगे सीधा।
वो
अब देखो हर कोई क्या करता है, एक ढंग से तमीज से खेलने वाला बंदा क्या करता है, वो AWM से नोक नोक करता है, उसके बाद दूसरी गन बदल के पेटी बनाता है। तुम्हारे भाई के भाई अपने ही नशे हैं, ग्रोजा से नॉक कर रहा हूं और AWM से पेटी बना रहा हूं। AWM भी गाली दे रही होगी कि भैया क्या कर रहे हो, गोली बर्बाद क्यों कर रहे हो, इससे बढ़िया किसी और को चलाने देते। खैर जो भी हो, अब उठा लिए तो यार बदतमीजी से चलाएंगे, लेकिन आगे जाके और भी गलती से हेडशॉट देखने को मिलेंगे। और जैसा कि मैंने बोला था यार, 100 में से 150 मैच में जोन अपने पे नहीं बनता, लेकिन यार ये 150 के बाद वाला मैच होता है। इस मैच में सिर्फ और सिर्फ अपने पे जोन बनेगा, और यार अपने पे जोन बने और चिकन डिनर ना करें, ऐसा कैसे होने दे सकते हैं, शर्म की बात हो जाएगी। तो देखो गाड़ी से मैं निकल रहा होता हूं और यहाँ पे आगे घरों पे बंदे बैठे होते, दो दो स्क्वाड बैठी होती है। अब चार बंदों को एक साथ पेलेंगे।
आ गया आ गया आ गया। यहाँ पर से बंदे। चल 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 नॉक कर दिया उनकी टीम ने।
अब दूसरा शॉट भले ही मिस हो गया, लेकिन यार पहला शॉट जो लगा ना पत्ते में एडजस्ट करके, मजा टैप आ गया देख के। और अब अंधा रस करेंगे यहाँ पे।
नीचे से आ गया नीचे से आ गया पेटी बना रहा है नीचे से आ गया।
और यहाँ पे मैं सही बता रहा हूँ, इन चार बंदों से ज़्यादा डरना मुझे ये पेट्रोल के डब्बे से लग रहा होता है। भैया तेल की शीशी रखी पड़ी है, बीच में फट फूट जाती, सारे के सारे ढिल जाते ना, ये चार बंदे बचते और मेरी भी पेटी ही बन जाती जहाँ तक मुझे पता है। लेकिन सही है यार, चार किल भी मिल गए, पेट्रोल का डब्बा भी नहीं फटा और जैसे तैसे ज़िंदा है हम अभी भी। मतलब जब मैंने बेशर्मी से गाड़ी ठोकी थी इधर, मुझे लगा था यार दो बंदे बैठे पड़े होंगे, हलवे की तरह मारेंगे। नीचे से न जाने कहां कहां से चार बंदे आ जाते हैं और वो भी बंदे बाकी हैं जो आगे वाले घर पे बैठे हैं। लेकिन जो बंदे आगे घर पे बैठे थे वो बोलते कि भैया घर पे रहेंगे तो दोबारा एडब्ल्यूएम का फटका पड़ेगा। वो लोग जाके बाहर ओपन में सांप बन जाते हैं। अब आपने ये बात कई बार सुनी होगी कि यार इसको तो लत लग चुकी है, जैसे कि गत्ते फूकने की लत लग चुकी है, इसे गलत सीन ही करता रहता है। लेकिन यहाँ PUBG में बंदों को सांप बनने की लत लग चुकी है। अच्छा खासा दो मंजिला घर है भाई, ऐसा भी नहीं कि सस्ता हो, नहीं भैया, बहुत ही महँगा दो मंजिला घर था। ये दो मंजिला घर छोड़ के ये लोग सांप बनने निकल पड़ते हैं। अब मेरे ख्याल से डिरॉप भी था तो शायद डिरॉप लूटने गए होंगे, लेकिन यार घर कौन छोड़ता है। अब देखो उस डिरॉप में अगर डीबीएस मिली होगी ना तो इन लोग को सही में बहुत जोर से रोना आ रहा होगा, बहुत जोर से। अब एक बंदे को नॉक करके मैं पेटी तो बना देता हूं उसकी एडब्ल्यूएम से, लेकिन उसके बाकी टीममेट लोग किधर गए किसी को कुछ नहीं पता। बिल्कुल सन्नाटा टाइप हो गया है, गाड़ी पड़ी है, डिरॉप पड़ा है, बंदे दिख के नहीं दे रहे, पीक करके नहीं दे रहे। तो मैं ऐसी फालतू में गोली चलाता हूँ, ग्रोजा की गोलियां बर्बाद कर रहा हूँ एक तरह से, इस आस में कि क्या पता कोई पीक कर दे। लेकिन ये लोग भी खतरनाक टाइप होते हैं भैया, किसी ने पीक करके नहीं दिया। और सामने वाले बंदे आखिरकार मुझे दिख जाते हैं, डिरॉप के पीछे बैठे होते हैं, लेकिन हमारे लेफ्ट में एक बंदा गाड़ी लेके भी पहुंच जाता है। तो जो भी करना होगा संभल के करना होगा, क्योंकि नेट आते घर पे टाइम नहीं लगता, कभी भी नेट पहुंच जाते हैं।
भाग रहा है।
अब यहाँ आगे डिरॉप की तरफ भगदड़ टाइप मच जाती है, बंदा अचानक से भगने लगता है। बाद में देखता हूँ तो पता चलता है कि यार जिस पेड़ पे वो लोग बैठे पड़े थे वहां से जोन हट चुका है। तो देखो उस पेड़ के पीछे, उस डिरॉप के पीछे एक और बंदा होता है। मैं पेलना भी चाहता था उसे, लेकिन उतने में ही न जाने कहां से हमारे पीछे वाले घरों पे बंदे आ जाते हैं। और जैसा कि मैंने बोला ही था यार, नेड आते टाइम नहीं लगेगा घरों पे।
यहाँ पे मैं पीछे पेड़ पे देख रहा था बंदों को और वहाँ पीछे से घरों से। भैया हमारी पेटी बनाने की तैयारी चल रही थी। नेट नूट खींच के बंदा तैयार था, बिल्कुल खड़ा था पीक करके। और गलती से हेडशॉट लग जाता यार, हरे रंग का हेलमेट होता है भाई पे, महँगा हेलमेट कतई। खैर जो भी हो, अभी टोटल दो बंदे बाकी हैं। और जैसा कि मैंने बोला था यार, पबजी मतलब गलत सीन बहुत करता है अपने साथ, लेकिन इस मैच में जो भी हुआ सही टैप हुआ। गलती से हेडशॉट भी ठीक ठाक लग गए और आखिर के दोनों बंदों को तुम्हारा भाई नेट से फोड़ेगा। हाँ मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा है। और हमेशा की तरह देखो, मुझे अपने नेडों पे बिल्कुल भरोसा नहीं है। एक फेंक के मैं दूसरा भी खोल ही चुका था। मैंने बोला यार तीन तीन चार नेट पड़े हैं, बर्बाद कर देते हैं। लेकिन ठीक एक ही नेट में, पहले नेट में ही बंदा ठिल जाता है और दूसरा इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो अब एक ही बंदा बाकी है और वो लेफ़्ट साइड में बिल्कुल सामने पे पड़ा है। ये वही बंदा है जो पहले गाड़ी लेके पहुँचा था। तो हमारे भाई स्मोक वगैरह करते और मैं अपने टीममेट से सारे नेट मांग लेता हूँ। मैं बोलता हूँ इसको तो नेट से ही पेलेंगे।
हम्म।
और इसी नेट के साथ चिकन चुकन हो जाता है। और ऐसा नहीं है कि वो बंदा खाली बैठा था, नहीं भैया, हमारे वो भाई भी नेट पे नेट कर रहे थे। मतलब भाई ने स्मोक बनाए, स्मोक के अंदर बैठ के भाई घरों के अंदर नेट फेंकने की कोशिश कर रहे थे। और मेरे ख्याल से आखिरी नेट उसका घर पे आ भी गया था। लेकिन यार हमारी किस्मत पहले चमक जाती है और पहले नेट अपना फूट जाता है और इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये सस्ते नेट और वो जो गलत सीन हुए थे ना भाई, मतलब मोली से अपने ही बंदे पेल देना। देखो डराना एक बात होती है कि भैया तुम्हारी पेटी बना देंगे, नेट फेंक दूँगा, वो बहुत ही अलग है। लेकिन वहाँ पे डराना क्या भैया, वहाँ पे जला दिया था, बिल्कुल पेटी बना दी थी उसकी। मैं पीछे से आता हूँ, टाइम पे किल ले लेता हूँ और चारों किल मुझे मिल जाती है। तो यार लाइक पेलना मत भूलना, जाते जाते ठोका पेटी करके नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलत सीन और सस्ती कमेंट्री के लिए। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, बाय बाय।